ही गाइज वेलकम बेक तो मैं चैनल मैं हूँ लाय परूच और आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ एनवाई बेकी वीबी क्रेम जिसका शेड है हैंस वार्म हनी 5 इसमें और भी शेड अवेलिबल है आपने इसकिन के हिसाब से शेड सेलेक्ट कर सकते हैं एंड इसका प इसकी क्वांटिटी की बात करें तो क्वांटिटी इसमें आ जाती है 27 ग्राम्स तो यह और इसकिन टाइप है एंड क्रूल्टी फ्री है मैट फिनिश देता है एंड SPF 20 के साथ यह हमें मिलता है तो हमें संस्क्रीम की भी जरूरत नहीं है इसके बाद सो हाइड्रेटिंग ह यह वाटर रेजिस्टेंट है प्रोटेक्ट फ्रॉम यूवी रेज सो यह हमें यूवी रेज से भी प्रोटेक्ट करता है एंड काफी अच्छी इसके रिव्यूस थे एंड बहुत ही मिनिमाम आपको यह कवरिज देता है अगर आपकी स्किन अच्छी है कोई स्पॉर्ट व अच्छी वालों के लिए है तो अब इसको ऊपन कर लेंते हैं इस तरीकी की सील में आता है यह एंड बहुत ही थोड़ी सी कुएंटिटी आपको अपने हैंड पर लेनी है इस तरीके से और मैं अपने हाफ फेस पर इसको लाए करके दिखा रही हूं कि किस तरीके की निश्च देता है यह तो ऐसे आपको चोटी चोटी स्पॉर्ट लगा लेने अपने पूरे फेस पर और दन उसको ब्लैंड करना अच्छे से मैं अपना हैंड की मदद से ही ब्लैंड कर रही हूं उसको तो आप देख सकते हैं यह मेरे जो स्पॉर्ट हो रहे हैं ब्लैक स्पॉर्ट हो रहे हैं उनको थोड़ा सा ब्लड आउट कर दिया है क्रिप करेंजर को गुलिझा सुझी को यूजिए करते हैं एकमे przestटा इंड मेड ही को यूजिए इस पार केटी तो बार भी क्रिमा को शुरत जिलाइज में तो आपकि अच्छी diameter केटार यहाज मोज़ने कि तरहाid काफी अगर आप इसको बाई करना चाहते हैं तो मैं बाई लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है आप हाँ से चेक आउट कर सकते हैं और मेरी वीडियो आपको हेलफ फुल लगी हो तो मेरी वीडियो को प्लीज लाइक करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें अपने फ्रेंड फैमली के साथ और पहला इकन दबाना बिल्कुल भी न भूलें फॉर अपकमिंग वीडियो अब मैं इसको अपने पूरे फेस पे अपलाए कर ले रही हूँ और मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए सीव सून बाइ बाइ थैंक यू फो वाचिंग दिस वीडियो